हेलो बच्चों, मेरा नाम है टकेश्वर साहू और आप सभी लोगों का स्वागत है Abhipsa एजुकेशन फॉर एक्सीलेंस के इस ऑनलाइन क्लासेस पर। तो बच्चों, आज की इस क्लास में मैं आपको एक और इम्पॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में पढ़ाने वाला हूं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए बच्चों, आज की इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ने वाले हैं मैथमेटिक्स। मेरा नाम है टकेश्वर साहू और आज का हमारा टॉपिक क्या है, हर का परिमेयकरण करना। बच्चों, आज की इस क्लास में मैं आपको हर का परिमेयकरण क्यों करते हैं, हर का परिमेयकरण कैसे करते हैं, इन सारी चीजों पर मैं आपको बताने वाला हूं। तो आज के इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको हमारे Abhipsa टीम के बारे में थोड़ा सा बता देना चाहूंगा। हमारी Abhipsa टीम ने आप सभी विद्यार्थियों के लिए, विशेषकर जो हिंदी माध्यम के बच्चे हैं और जो गाँव में रहने वाले बच्चे हैं जिनको अच्छी शिक्षा नहीं मिल पा रही है, उन सभी बच्चों के लिए हमारी Abhipsa टीम ने एक ऐसा कोर्स लॉन्च किया है जिसमें आप सीजी बोर्ड के कक्षा नौवीं से लेकर कक्षा बारहवीं तक के सभी सब्जेक्ट को आसानी से और अपने भाषा में पढ़ सकते हैं। और बहुत सारी विशेषताएं बच्चों हमारे Abhipsa टीम के, उन विशेषताओं को जानने के लिए आप हमारे Abhipsa ऐप को गूगल प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। आप हमारे website W W W dot Abhipsa dot in पर जाकर भी विजिट करके हमारी संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो चलिए आज का जो हमारा टॉपिक था हर का परिमेयकरण करना, इसको आज हम सीखते हैं। देखिए तो देखिए बच्चों, मैंने हर का परिमेयकरण करने से संबंधित एक उदाहरण लिया हुआ है। एक उदाहरण और आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। ये उदाहरण पढ़ लेने के बाद आपको कोई भी क्वेश्चन दिया जाएगा हर का परिमेयकरण संबंधित, आप उसको इजीली सॉल्व कर सकते हो। देखिए, पहले बात तो हम ये समझेंगे कि हम हर का परिमेयकरण क्यों करते हैं, ऐसी क्या जरूरत आन पड़ी है कि हमें हर का परिमेयकरण करना पड़ता है। देखिए देखिए बच्चों, हम कोई भी जब संख्या लिखते हैं, कोई भी जब हम संख्या लिखते हैं तो उसके नीचे में यानी कि हर में हमेशा एक परिमेय संख्या होती है। जैसे कि मैंने लिखा पांच, पांच लिखा, पांच के नीचे में हम जानते हैं कि एक होता है। एक क्या है, यहां पर एक एक परिमेय संख्या है। अब अगर मैं भिन्न संख्या लूं तो जैसे कि मैंने यहां पर लिखा चार बटा पांच, अभी भी देखिए नीचे में मतलब कि हर में जो संख्या दी गई है वो एक परिमेय संख्या है। क्या बच्चों, परिमेय संख्या। ठीक है, अब देखिए जितने भी हम संख्याएं लिखते हैं उसके नीचे में हमेशा एक परिमेय संख्या होती है। लेकिन इस उदाहरण में देखिए यहां पर हर में आपको क्या दिया हुआ, चार ऋण वर्गमूल सात दिया गया है, वो एक अपरिमेय संख्या। मैंने कैसे जाना, पहली बात तो देखिए यहां पर आपको इसको जानना पड़ेगा वर्गमूल सात को। वर्गमूल सात एक अपरिमेय संख्या है और एक अपरिमेय संख्या में आप कुछ भी घटा देंगे, जोड़ देंगे, गुणा कर देंगे, भाग कर देंगे, वो हमेशा आपको एक अपरिमेय संख्या ही देने वाली है। तो यहां पर जो लिखा गया है चार ऋण वर्गमूल सात, वो एक अपरिमेय संख्या है। तो इसी अपरिमेय संख्या को हटाने के लिए हम हर का परिमेयकरण करते हैं। क्या करते हैं बच्चों, हर का परिमेयकरण करते हैं। रीजन समझ में आ गया कि हम हर का परिमेयकरण क्यों करते हैं। हर में जो अपरिमेय संख्या होती है उसको हटाने के लिए उसके जगह हम क्या करना, परिमेय संख्या लिखना चाहते हैं, तो उसके लिए हम हर का परिमेयकरण करते हैं। तो ये हमारा रीजन हो गया कि हम हर का परिमेयकरण क्यों करते हैं। अब हम ये सीखेंगे कि हम हर का परिमेयकरण कैसे करते हैं। चलिए देखिए देखिए तो बच्चों देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन को आप कैसे बनाएंगे। सबसे पहले यहां पर आप लिखेंगे हल। चलो पीले कलर से लिख देता हूं ताकि आपको अच्छे से विजिबल हो जाए। देखिए यहां पर मैंने लिखा हल। देखिए तो हम पूरा चीज हर चीज एकदम स्टेप बाय स्टेप करते हुए चलेंगे, ठीक है बच्चों। देखिए तो पहले बात हम क्या करेंगे, जो हमें दिया गया है उसको हम यहां पर लिख लेते हैं। देखिए दिया है, चलो क्या दिया है बोलो, तो यहां पर हमें दिया गया है एक बटा, फिर दिया गया है चार ऋण वर्गमूल सात दिया गया है। अब हमें पता चल चुका है कि जो हर में जो संख्या दी गई है चार ऋण वर्गमूल सात, वो एक अपरिमेय संख्या है और उस अपरिमेय संख्या को हमें हटाना है, उसके जगह हमें एक परिमेय संख्या लिखना है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, हर का परिमेयकरण करते हैं। चलो तो हम यहां पर लिखेंगे हर का परिमेयकरण करने पर। चलो देखो ये हो जाएगा हर का परिमेयी, मैंने बस प लिखा, परिमेयीकरण, करण के लिए मैंने क लिखा, करने पर, ठीक है बच्चों, शॉर्ट में मैंने लिख दिया हर का परिमेयीकरण करने पर। देखिए हर का परिमेयीकरण कैसे करते हैं इसको आप अच्छे से सीखेंगे। देखिए क्या करना है आपको, जो भी आपको संख्या दी गई है पहले उसको आप एज it is लिख देंगे, यहां पर बराबर का चिन्ह डाल लेंगे, यहां पर भी डालेंगे, ठीक है। चलिए बराबर यहां पर देखिए ये हो जाएगा एक बटा चार ऋण वर्गमूल सात। सबसे पहले जो संख्या दी गई है उसको हमने लिख लिया। उसके बाद देखिए इसी जगह आपको ये गुणा का चिन्ह लगाना है। उसके बाद हर को देखना है, हर में क्या करना है, चार ऋण वर्गमूल सात दिया गया है तो आपको जो बीच में जो ऋण का चिन्ह दिख रहा है उसके जगह लिख देना है धन का चिन्ह, ठीक है। मैं क्या बोल रहा हूं देखिए इसी को मैं यहां पर लिखूंगा, लेकिन ऋण की जगह मैं लिख दूंगा धन। क्या लिख दूंगा, धन लिख दूंगा, और जो वर्गमूल सात है उसको मैं उतार दूंगा, ठीक है। फिर इसके भाग में इसी को लिख दूंगा, इसके भाग में मैंने इसी को लिख दिया, ठीक है बच्चों। याद रखना अगर यहां पर ऋण का चिन्ह दिया है तो यहां पर धन आएगा, अगर यहां पर धन का चिन्ह दिया रहता है तो यहां पर ऋण का चिन्ह आ जाता, ठीक है। अगर देखिए बच्चों हम इसको और इसको दोनों को काट देंगे, वापस से हमें जो दिया गया संख्या है वही मिल जाएगा। तो बस आपने अगर इतना कर लिया है तो आपने हर का परिमेयकरण कर लिया है। बस इसको थोड़ा सा दो चार लाइन हम इसको हल करेंगे और हमारा उत्तर हमारे सामने आ जाएगा, ठीक है। कहीं पर भी कोई भी तरह से डाउट नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलो इसको हल करते हैं। देखिए तो ये पहला भिन्न हुआ और ये दूसरा भिन्न हुआ, दोनों जो भिन्न है वो गुणा में है। तो हम क्या करते हैं, ऊपर का ऊपर के साथ गुणा करेंगे, तो एक का गुणा करेंगे इसके साथ तो हमें यही मिलेगा, क्या मिलेगा, चार धन वर्गमूल सात हमें मिल जाएगा, ठीक है बच्चों।
उसके बाद नीचे का नीचे के साथ गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा चार ऋण वर्गमूल सात, फिर हम ब्रैकेट लगाएंगे, फिर इंटू का चिन्ह लगाएंगे, फिर यहां पर इसको उतार देंगे। यहां तक किसी को कोई समस्या है क्या? नहीं होनी चाहिए भाई, आराम से मैं समझा रहा हूं, ठीक है, बहुत आराम से चल रहे हैं, ठीक है। चलिए तो आगे को हम इस साइड हल करेंगे, उससे पहले हम अपने बोर्ड को दो भागों में बांट देते हैं। चलो देखो, ठीक है, आगे हम क्या कर सकते हैं, तो ऊपर वाले को कोई चेंज नहीं करना है, ऊपर वाले को कोई चेंज नहीं करना है, ऊपर वाला हमारा एज it is लिखा जाएगा चार धन वर्गमूल सात बटे। अब देखिए यहां पर हमें करना है गुणा। कैसे गुणा करेंगे? चार का सबसे पहले मैं गुणा करूंगा इन दोनों पदों के साथ। चाहे तो आप जो सर्वसमिका पढ़े, तीन प्रकार की सर्वसमिका, उस सर्वसमिका को भी लगा सकते हैं। हमारा सर्वसमिका कौन सा सर्वसमिका लगेगा यहाँ पर a minus b into a plus b, उस वाले सर्वसमिका से भी इसको हल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको सर्वसमिका याद नहीं है तो आप क्या करेंगे, चार का गुणा इन दोनों पदों के साथ होगा। देखिए मैं क्या बोल रहा हूं, चार का गुणा हम करेंगे इस चार का गुणा इन दोनों पदों के साथ, यानी कि चार धन वर्गमूल सात को मैंने लिखा, ठीक है बच्चों। चलो उसके बाद क्या है, ऋण वर्गमूल सात है, चिन्हों का विशेष रूप से ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ऋण वर्गमूल सात हो गया, इसका भी गुणा हम इसके साथ करेंगे तो ये हो जाएगा चार धन वर्गमूल सात, ये अपनी जगह पे लिखा गया, ठीक है। चलो आगे इसको हल करते हैं। देखिए तो ऊपर वाले को कोई चेंज नहीं करना है, ये एज it is लिखा जाएगा, इसको कोई चेंज मत कीजिए अभी, ठीक है। चलो अब नीचे वाले को हम हल करते हैं। तो चार का गुणा करेंगे चार से, तो चार से कितना होता है, चलो बोलो सोलह होता है। फिर चार का गुणा करेंगे वर्गमूल सात के साथ, तो देखिए बच्चों इसी जगह आपको थोड़ा सा रुकना है और समझना है। देखिए ये जो चार है वो बिना वर्गमूल वाला है और ये जो सात है वो वर्गमूल वाला है। तो कैसे गुणा करेंगे, चार का गुणा आप सात से सात चौक अट्ठाईस ऐसा नहीं करेंगे, ऐसा गलत हो जाएगा। वर्गमूल वाला वर्गमूल के साथ गुणा होता है और बिना वर्गमूल बिना वर्गमूल के साथ गुणा होता है। तब हम यहां पर गुणा कैसे करेंगे, कुछ नहीं करना है, बस दोनों को एक साथ लिख देना है, चार और ये वर्गमूल सात, ये इस प्रकार से हम इसका गुणा करते हैं। समझ में आ गया। चलो यहां पर भी हम वैसे करते हैं। देखिए तो ऋण वर्गमूल सात का गुणा होगा चार से, यहां पर ऋण का चिन्ह देखिए बच्चों ऋण का चिन्ह है और ऋण का चिन्ह का गुणा होगा धन चार के साथ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ऋण का गुणा होगा इस धन के साथ, तो ऋण का चिन्ह आएगा। अब यहां पर देखिए चार को हम पहले लिखेंगे, वर्गमूल को हमेशा हम बाद में लिखते हैं। तो वर्गमूल वाला क्या दिया हुआ है, सात दिया हुआ है। देखिए यहां पर भी चार का गुणा सात से कर कर आपको सात चौक अट्ठाईस नहीं करना है, क्योंकि चार जो है वो बिना वर्गमूल वाला है और सात जो है वर्गमूल वाला है। तो वर्गमूल वर्गमूल के साथ गुणा होता है और बिना वर्गमूल बिना वर्गमूल के साथ। चलो अब देखिए यहां पर तो ऋण वर्गमूल सात का गुणा करेंगे आप धन वर्गमूल सात के साथ। तो सबसे पहले हम चिन्हों का गुणा करेंगे, ऋण का गुणा होगा इस धन के साथ, तो ऋण और धन का गुणा क्या होता है, ऋण होता है। फिर वर्गमूल सात का गुणा करेंगे आप वर्गमूल सात के साथ, तो वर्गमूल हट जाता है तो केवल लिखा जाता है क्या, सात लिखा जाएगा। ये वर्गमूल हट जाएगा तो आपको क्या मिलेगा, केवल सात मिल जाएगा। चलो आगे इसको हल करते हैं। तो ऊपर वाले को कोई चेंज नहीं करेंगे, ऊपर वाला का हमारा उत्तर आ चुका है वो ऐसे ही रहेगा। इसको हल करेंगे कैसे, देखिए यहां पर धन चार वर्गमूल सात है, यहां पर ऋण चार वर्गमूल सात है, दोनों को हम ऐसे कैंसल कर सकते हैं, दोनों कट चुके। सोलह और यहां पर देखिए सात, सात किस में है, ऋण में है, तो सोलह में हम सात को घटा देंगे तो यहां पर आ जाएगा नौ। बस कुछ नहीं करना है। अब देखिए हर में हमें क्या मिल चुका है, नौ मिल चुका है और नौ एक परिमेय संख्या है, अर्थात हमें जो संख्या लिखनी, हमें जो संख्या प्राप्त करनी थी वो हमने प्राप्त कर लिया है, हमने हर का परिमेयकरण कर लिया है और यही हमारा आंसर हो जाएगा। देखिए बच्चों कितना इजी होता है हर का परिमेयकरण करना। तो गणित में अगर आप किसी जगह भी कैलकुलेशन कर रहे हैं, वहां पर अगर यदि आपको हर में एक अपरिमेय संख्या दी जा, दिख जाती है तो आपको बिना किसी रुकावट के, बिना किसी को पूछे आपको हर का परिमेयकरण करना ही है। हर का परिमेयकरण करना एक ऐसा टॉपिक है जो आपको गणित में कहीं पर भी देखने के लिए मिल सकता है। जब भी आपको हर में एक अपरिमेय संख्या दिख जाएंगे तो उसका आप करेंगे हर का परिमेयकरण और उसको हर को आप एक परिमेय संख्या में बदल लेंगे। तो ये हमारा हो गया आंसर, ठीक है, ये हमारा उत्तर हो चुका। तो देखिए बस इतना ही आपको काम करना है और आपको पूरा में पूरा अंक मिल जाएगा। तो बच्चों इस तरह से मैंने आज आपको हर का परिमेयकरण क्यों करते हैं, कैसे करते हैं, इन सारी चीजों पर आज मैंने आपको अच्छे से डिस्कशन करा दिया। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा और इसी तरह के और वीडियो आपको देखना है, पढ़ना है, अपने सारे सिलेबस को कंप्लीट पढ़ना है, नौवीं दसवीं के सारे चैप्टर को पढ़ना है, तो आपको क्या करना है, आपको हमारे Abhipsa ऐप को प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर लेना। वहां पर मैंने आपके सारे सब्जेक्ट को, गणित के जो सारे सब्जेक्ट है उसको एकदम क्रम से अध्यायवार पढ़ाया हुआ है और हर एक टॉपिक का अलग अलग मैंने वहां पर वीडियो बनाया हुआ है, आपको नोट्स दिए हुए हैं, क्विज क्वेश्चन मैंने दिए हुए हैं। तो उन सारी चीजों को आप फायदा उठा सकते हैं, पढ़ सकते हैं बिना किसी रुकावट के और अच्छे अंकों से उत्तीर्ण हो सकते हैं। तो चलिए बच्चों अब हम मिलेंगे अपने एक नेक्स्ट टॉपिक में एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you very much.